हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यहाँ पे। Seating Arrangement हम लोग कर रहे थे दोस्तों। पहले वाले वीडियो में आपने सर्कुलर puzzle बहुत सारी देखी। अब बात है दोस्तों लीनियर अरेंजमेंट की। लीनियर अरेंजमेंट यानी एक लाइन में अगर लोग बैठे हैं तो किस तरीके से बैठेंगे। दोस्तों करीब चार पांच puzzle जैसे कि हमने पहले वाले में करी थी, मैं करके समझाता हूं आपको। और मेरा तो एक ही चीज कहना है आप लोगों से कि एक बार पहले स्वयं बना के देखें। बना के देखने का तरीका क्या है, वीडियो पॉज कर दीजिए यहीं पे, वापस से जब आप बनाए, मतलब उसको बनाने लग जाइए, बना के खत्म कर लीजिए और वापस से जब रिज्यूम करेंगे पूरी puzzle का सोल्यूशन तो मैं वैसे भी करवा रहा हूँ। सो, हर puzzle से पहले यानी कि हर Seating Arrangement के क्वेश्चन से पहले पॉज करना जरूरी है। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको दे रखा है sitting in a row facing north. आप देख सकते हैं नॉर्थ फेस करते हुए बैठे हैं हमारे कुछ लोग, यानी कितने लोग हैं, छह लोग हैं। एक एक करके बनाना शुरू करते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। पहली लाइन कह रही है S is second to the right of T, T के राइट में सेकंड नंबर पे एस है। T is second to the right of Q, ये जो टी है ये क्यू के राइट में है, क्यू के राइट में पहला और दूसरा है T. R is immediate left of Q, Q का इमीडिएट लेफ्ट, क्यू का लेफ्ट यानी यहां कहां आ जाएगा, आर इधर आ जाएगा। एंड एंड किसके लिए आता है दोस्तों, आर के लिए। आर यानी पहली बात कर रहा है। Second to the left of V, ये वी के लेफ्ट में सेकंड है, यानी अगर मैं इधर की बात करूं तो वी यहां आ जाएगा, जो भी बचा है वो आ जाएगा यहाँ पे। बताइए कितना समय लगेगा हमें। ये जो लास्ट में बच गया है ना उसका बहुत ज्यादा लोड ना लीजिए, इनमें से एक ही ऐसा नाम होगा, ऐसा लेटर होगा कोई भी तो यहाँ पे होगा। अगर मुझसे क्वेश्चन पूछेगा क्यू के दाएं तीसरा कौन है तो मैं दिमाग लगाऊंगा यू है। नहीं पूछा तो दिमाग नहीं लगाएंगे, छोड़ देंगे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। जरूरत पड़ी तो फिर वो time waste actually time invest कहलाएगा। लेकिन आपने अप्रोच देखनी है, मैंने लीनियर puzzle को कैसे बनाया। अगर नहीं समझ में आया ना, एक सिंपल सा काम करिए, थोड़ा सा बैक जाइए, रिवाइंड करिए और वापस से उसे देखिए कि मैंने कैसे बनाया था। थोड़ा अच्छा समझ आया और कुछ और एग्जाम्पल कर रहे हैं तो लीजिए एक और एग्जाम्पल आपके सामने लिए चलते हैं। एक और क्वेश्चन हम लोग करते हैं, शायद अच्छे से क्लियर हो जाए आपको, अच्छे से देखिएगा दोस्तों। आपके सामने सात मित्र हैं इस बार, A B C D E F G. एक रो में यानी कि नॉर्थ देखते हैं, E is second to the left of F. दोस्तों एफ के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे ई है, ऐसा आपने को दे रखा है। B and D are neither neighbour of E nor F, यानी ई और एफ की लड़ाई किससे है, बी और डी से है, ये आपको दे रखा है। ध्यान से अगर आप देखें तो आपको दे रखा है।
आगे देखिए दोस्तों, D is not neighbour of G, D की तो जी से भी लड़ाई है भाई, उसको भी घर भेज दो। G who is second to the left of C, C के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे जी है, ये आपको दे रखा है। आगे देखें दोस्तों, E is third to the right of A, E जो है ना ए के राइट में है, ये जो ई है ना ए के राइट में है, ए का राइट पहला और दूसरा और तीसरे पे ई आ गया। There is only one person between D and B, आपको दे रखा है डी और बी के बीच में केवल एक व्यक्ति है। अब ध्यान से देखेगा, यहाँ पे एक दो तीन चार पांच और छह, छह लोग आ चुके हैं, कुल मिला के सात लोग हैं दोस्तों, छह लोग आ चुके हैं। सातवां व्यक्ति या तो इधर एक्स्ट्रा आएगा या उधर आएगा, इनके बीच में तो आएगा नहीं, इनके बीच में तो फिक्स पोजीशन बन गई है हमारी। मान लेता हूं ये वाली जगह पे सातवां व्यक्ति आता है, जरा सोचिएगा ई और एफ दोनों की इन दोनों से लड़ाई है, यानी कि इधर मेरा बी और डी नहीं आ सकता है, इधर मेरा बी और डी नहीं आ सकता है, इधर मेरा बी और डी नहीं आ सकता है, क्योंकि यहां आएगा तो एफ का पड़ोसी होगा, यहां आएगा तो ई और एफ दोनों का पड़ोसी, यहां आया तो ई का पड़ोसी। कुल मिला के ई और एफ के पड़ोस में कहीं भी डी नहीं आएगा, तो केवल मात्र एक जगह बचेगी जहां पे बी और डी दोनों आ जाएं, जो कि संभव ही नहीं है। अगर ये संभव नहीं है तो फिर हमें क्या करना है, एक बहुत सिंपल सी बात करनी है कि यहां नहीं लगा के उस व्यक्ति को यहां बिठाना है। यहां बिठाना तो है, लेकिन साथ में हमको पता चल जाएगा कि बी और डी तो केवल इधर ही आएंगे, आप खुद देख सकते हैं, इधर नहीं आएंगे तो फिर कहीं आ ही नहीं सकते। बाकी वाली बची हुई जगह पे अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ जी आ जाएगा और यहाँ पे सी आ जाएगा, क्योंकि यही दो इंसान बच गए हैं। इसी तरीके से एज इट इज पुट करना है हमें, और जी की लड़ाई डी से है ऐसा हमको दे रखा है, तो जी की लड़ाई अगर डी से है तो यहाँ से डी कट जाएगा, यहाँ से बी कट जाएगा, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा D A B G E C F. ध्यान से अगर हम देखें तो ये हमारा आंसर है। तो आपने देखा था दोस्तों, तो तरीका इंपॉर्टेंट ये है किस तरीके से puzzle बनाई जा रही है, ना कि आंसर क्या है। आंसर से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि मेरा अप्रोच, मैंने इस puzzle को पढ़ा और मैंने इस Seating Arrangement को कैसे बनाया। दोस्तों एसएससी के एग्जाम में बता दूं आप लोगों को अच्छे तरीके से इस तरह का Seating Arrangement जरूर आता है। आगे लिए चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। ये लीजिए साहब।
ऐसा ही एक स्ट्रेट लाइन का और क्वेश्चन है। ध्यान से अगर आप देखें दोस्तों तो इसमें कितने लोग हैं हमारे पास? छह लोग हैं, स्ट्रेट लाइन में बैठे हैं। Q is sitting fourth place from T's left. T के लेफ्ट में एक, दो और तीसरे और चौथे नंबर पे Q है। आपको दे रखा है Q is sitting at the fourth fourth place from the T's left and is not sitting at the last. And आया दोस्तों Q के लिए, यानी ये तो लास्ट नहीं है। कुल मिला के हमारे पास छह लोग थे, आप नोट कर सकते हैं छह की सिटिंग हो चुकी है हमारी पूरी। आगे दे रखा है दोस्तों R is not next to Q, यानी आर इन दोनों जगह पे नहीं है, यानी आर की यही दो पोजीशन है जो मुझे समझ आ रही है। There are only one person between R and T. ध्यान से देखेगा आर और टी के बीच में एक व्यक्ति है, यानी आर इधर ही आएगा, इधर तो आ ही नहीं सकता है। <clears throat> आगे देखिए दोस्तों, एस और एल दोनों किनारों पर नहीं है दोस्तों, ध्यान से देखेगा यहां एस भी नहीं है और एल भी नहीं है, यानी एस और एल तो इधर आ जाएंगे, जो बच गया है उसे यहां बिठा देना। वैसे पी दिख ही रहा है मुझे, बाकी आपकी इच्छा नहीं बिठाओगे तो भी चलेगा। आखिरी लाइन क्या कह रही है दोस्तों, L is not sitting next to Q. L जो है वो क्यू के निकटतम पड़ोसी नहीं है, यानी यहां से एल कट कर दीजिए, क्यू का पड़ोसी नहीं है तो यहां से एस कट कर दीजिए। तो फाइनल आंसर है P Q S R L T, ये मेरा फाइनल आंसर है। आंसर से इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, अप्रोच। मैं इस आंसर तक कैसे पहुंचा ये बहुत जरूरी है आपको समझना। तो एक एक चीज को मैंने समझाने का कोशिश किया है दोस्तों। एसएससी में इसी लेवल की Seating Arrangement आएगी। एक और क्वेश्चन लिए चलते हैं दोस्तों, ध्यान से देखेगा दोस्तों। अब जो मैं बात बताने जा रहा हूं ना, वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूं, क्योंकि एग्जाम पॉइंट से बता दूं कि ये एक बहुत महत्वपूर्ण लाइन है इस puzzle में और बाकी सारी puzzle में क्या फर्क था दोस्तों। यहां सारे के सारे क्या है, साउथ फेस कर रहे हैं, साउथ फेस कर रहे हैं मतलब दक्षिण दिशा में है। दक्षिण दिशा का मतलब हो गया दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, आमतौर पे कॉमन मैन यही करेगा कि भैया इन्हें जब दक्षिण में देखना है तो राइट को लेफ्ट कर दो, लेफ्ट को राइट कर दो। बिल्कुल गलत अप्रोच है आपकी। गलत क्यों है? क्योंकि कंपटीशन के अनुसार नहीं है। हो सकता है आपकी अप्रोच सही जा रही है, कंपटीशन के अनु, अनुरूप नहीं है। तो हमें क्या करना है? कई लोग क्या कहेंगे, इन्हें नॉर्थ में देखते हुए बना दो, लास्ट में कॉपी उल्टी कर दो। बहुत सही सोचा आपने, स्मार्ट तरीका है। कुछ लोग और स्मार्ट होंगे, पहले ही कॉपी उल्टी कर दो, बना लो, लास्ट में सीधी कर देना। मेरा ऐसा मानना है दोस्तों, इतना सारा माथा मत लगाइए।
अगर ये सिंगल लाइन puzzle है, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर ये सिंगल लाइन puzzle है, भले ही नॉर्थ फेसिंग हो या साउथ फेसिंग हो, आप कुछ भी ना करिए, इन्हें आपके अनुसार नॉर्थ फेसिंग बना लीजिए। वापस सुनिए मेरी बात को, अगर ये सिंगल लाइन puzzle है, आप इसे बिना टेंशन लिए, बिना माथा दिमाग लगाए आप इन्हें नॉर्थ फेसिंग बना दीजिए और वैसे ही रहने दीजिए। उसके कई सारे फायदे हैं, मतलब यह ना तो एक बार पहली बार में लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट करना पड़ेगा, क्वेश्चन जब आप पढ़ेंगे तब भी नहीं करना पड़ेगा, और अगर किसी को डाउट है तो आप अपने अनुसार बनाना, मैं मेरे अनुसार बनाना, और दो तीन क्वेश्चन करके देख लेना। मतलब मेरे कहने का ये मीनिंग है, आप नॉर्थ फेसिंग बनाइए और नॉर्थ फेसिंग ही रहने दीजिए। आपके पास अगर एक क्वेश्चन आए या पांच क्वेश्चन आ जाए, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये मेरा दावा है। सिंगल लाइन puzzle को कोई फर्क नहीं पड़ता साउथ या नॉर्थ से। क्या मतलब है मेरा, एक क्वेश्चन करके देखते हैं। आपको दे रखा है दोस्तों, A is third to the right of E, E के राइट में तीसरे नंबर पे ए है, आपको दे रखा है। C is fourth from one of the corner, C चौथे नंबर पे किसी ना किसी कॉर्नर से है। B is between A and D, A और डी के बीच में बी है। जरा ध्यान से देखें, मैं क्या करता हूं यहां पे दो बना लेता हूं, देखिएगा ए और डी के बीच में बी है, ए और डी के बीच में बी है, ऐसा भी बन सकता है ना भाई, इधर भी चले जाओ इधर भी चले जाओ, ए और डी के बीच में बी है, ए और डी के बीच में बी है। आगे लिखा हुआ है third to the right of T, and, and आता है पहले वाले के लिए, हिंदी में अगर आप देखेंगे और आया है बी के लिए, टी के राइट में है, ये टी के राइट में है तो टी इसके लेफ्ट में होगा, या तो यहां या फिर यहां। दोस्तों ये पांचों अगर एक साथ बैठ जाते हैं तो जो छठा व्यक्ति होगा वो या तो इस कॉर्नर पे आएगा और इस कॉर्नर पे आएगा, लेकिन हमें तो कह रखा है सी तो कॉर्नर से चौथे नंबर पे आएगा, जो कि यहां संभव नहीं है। कॉर्नर से चौथे नंबर पे अगर मैं कहूं आपको तो यहां हो जाएगा, सी जो है वो इधर आ जाएगा, कॉर्नर से चौथे नंबर पे एक जगह खाली है हमारी, ये हमारी फाइनल puzzle हो गई। अब मैं फिर बता दूं दोस्तों, मैंने इसी को साउथ मान लिया है, यानी कि मेरा puzzle तो ऐसे बन गया। आप एक काम करिएगा, इसको अगर आपको उल्टा करना है, अगर आपकी इच्छा हो रही है तो करके देख लो। अब मैं पूछता हूं आपसे, आपको कहा गया था सी के बाएं दूसरा कौन है, सी के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे कौन है। तो दोस्तों सी के बाएं अगर गलती से या तो इधर चले जाओगे आप, लेकिन अगर साउथ है सही बनाया तो ई इधर बना लोगे, मेरे तो डायरेक्ट ही ई आ जाएगा भाई। तो जब मैं एक ही तरफ देख रहा हूं उसको वैसे ही बना रहा हूं, मैंने उसी को साउथ मान लिया है। कुल मिला के सिंगल लाइन puzzle में आपको रिवर्स करने की जरूरत नहीं है, जैसा चल रहा है वैसा चलने दीजिए, आपका काम हो जाएगा। यहां हमने दोस्तों puzzle देखी जो सिंगल लाइन की। एक puzzle और मैं करवाना चाहूंगा जो डबल लाइन की हो, आमने सामने लोग देख रहे होंगे, और वो मुझे लगता है कि एसएससी को देखते हुए Seating Arrangement का सबसे अच्छा लेवल होगा। वहां हम इस चैप्टर को क्लोज कर देंगे। तो लिए चलते हैं आखिरी puzzle पे, जहां पे दो लाइनें बनी हैं एक दूसरे के बिल्कुल सामने। ध्यान से देखें दोस्तों, इस puzzle को आराम से पॉज करके बना के वापस से देख लें, स्क्रीनशॉट रख लें। Puzzle बनानी बहुत जरूरी है, अपने हाथ से बनाएंगे तो प्रैक्टिस बढ़ेगी। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको कैसे बनानी है इस puzzle. दोस्तों आपको दे रखा है पांच व्यक्ति हैं दोनों साइड पे, और उससे क्या हो रहा है कि दो अलग-अलग साइड है, टोटल दस व्यक्ति हो रहे हैं। हमारे काम की सीधी लाइन यहां से शुरू होती है, यहां से ऊपर वाला को छोड़ दें। D is third right to A, A के दाएं, ए का दायां पहला और दूसरा, तीसरे नंबर पे डी है। एंड, एंड आया है दोस्तों डी के लिए exact in front of G, D के बिल्कुल सामने जी है, ये आपको दे रखा है। B is sitting just right to G. दोस्तों ये सारे लोग ऊपर देख रहे हैं, ये सारे लोग नीचे देख रहे हैं। जी का राइट यानी उल्टा पड़ेगा, यानी यहां पे कौन हो जाएगा दोस्तों, यहां पे आपको दे रखा है बी। अभी हमें कंफर्म नहीं पता है कि नॉर्थ किधर है साउथ किधर है, बहुत ज्यादा दिमाग लगाना भी नहीं है, जब लास्ट में क्लियर हो जाएगा तो उस तरफ साउथ और नॉर्थ कर लेंगे। हाँ अभी आगे वाली लाइन में ही क्लियर हो जाता है, he is facing south and, and यानी पहले वाला, पहले वाला यानी बी, बी साउथ देख रहा हमने ऐसे ही बना रखा है भाई। आगे देखिए दोस्तों, H is third right to B, B का राइट वैसे भी आप देखिएगा इधर जाओगे तो ये छह, छह सात लोग हो जाएंगे, हमें पांच ही चाहिए। तो आप देखिएगा एक इधर एक इधर और यहां आ जाएगा एच। एच के बारे में दे रखा है शायद, H is third right to B. And, and किसके लिए आया भाई, एच के लिए आया। Exact in front of F, F के बिल्कुल सामने है, आप देख सकते हैं एफ के बिल्कुल सामने है। आगे दे रखा है दोस्तों C is between A and E. अब बताओ कहां पे बैठा हूं भाई, मुझे पता है ए और ई के बीच में सी बैठा है।
And in exact, and किसके लिए आया? सी के लिए। Exact in front of I, यानी यहाँ आई आ गया, यहाँ आई आ गया तो जो बच गया वो यहाँ आ जाएगा, जे आ जाएगा, जो भी है। कुल मिला के ये हमारी puzzle फाइनल है। ऐसी ही एग्जाम में बनानी है आपको, मजा ही आ जाएगा। ये वो हाईएस्ट लेवल है जो शायद एग्जाम में आए, अदरवाइज दो वीडियोस के अंदर हमने लीनियर और सर्कुलर puzzle के सारे टाइप्स क्वेश्चन के रूप में करवा दिए। आप बस इसी तरीके से जो बाकी वीडियो हैं उनको बहुत तल्लीनता से कंसंट्रेशन के साथ देखिएगा। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.